जम्मु कश्मीर जितना खुबसूरत है उतना ही पेचीदा उसका मामला भी 370 के खिलाफ सुप्रीम कोट में आज सुनवाई का पाँचवा दिन था 5 अगस्ट 2019 को जम्मु कश्मीर से 370 को वापस ले लिया गया था लेकिन कई लोगों ने इस फैसले के खिलाफ कोट में याचिका दायर कर दी जम्मु कश्मीर से आठिकल 370 हटाने के फैसले को चुनोती देने वाली 23 याचिकाओं पर गुरुवार 10 अगस्त को पाचवे दिन सुप्रीम कोट में सुनवाई हुई याचिका करता मुजफर इकबाल की योड से सीनिर एडवोकेट गोपाल सुब्रिमन्यम और जफर शाने अपनी बात रखी जम्मु कश्मीर का भारत में विलै बिना शर्त के हुआ था आठिकल 370 पर सुप्रीम कोट में 3 साल बात सुनवाई हो रहे हैं आठ अगस को हुई सुनवाई में डीवाई चंदरचूर ने कहा आठिकल 370 खुद कहता है कि इससे खत्म किया जा सकता है कपिल सिब्बल ने बोला 370 में आप बदलाव नहीं कर सकते इससे हटाना तो भूल ही जाए इसके जवाब में डीवाई चंदरचूर ने कहा आप सही कह रहे हैं इसलिए सरकार के पास स्वैम 370 में बदलाव करने की कोई शक्ती नहीं है इस पर सिब्बल बोले ये अपने शब्दों में समझाना या इंटरप्रेट करने वाला क्लॉज है ये समविधान में संचोधन करने वाला क्लॉज नहीं है सुनवाई करने वाले पांच जजों की बेंच में चीफ जस्टिस जीवाई चंदरचून, जस्टिस S. के कॉल, जस्टिस संजीफ खना, जस्टिस B.R. गवई और जस्टिस सूरिकान शामिल है गोपाल सुब्रमन्यम ने कहा, विलाई के समय जो मुकशमीर किसी अन्यराज की तरह नहीं था, उसका अपना समविधान था, हमारे समविधान में विधान सभा की निकाला जाएगा नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखके रहिए योस 24